अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे नींबू और Kairi का अचार बनाने की रेसिपी। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए लेंगे हम छः मीडियम साइज़ के नींबू और Kairi लेंगे दो मीडियम साइज़ के। अब हम ये छः नींबुओं का रस निकाल कर रख लेंगे। तो रस निकालने के बाद में इसको अच्छे से छान लेंगे। छान लेने के बाद में इस तरह से कोई भी कटोरी वगैरह में इसको रख लेंगे और इसके बाद में हम Kairi को भी छिलके के साथ में ही काट कर रख लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से Kairi को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेंगे और इसके अंदर की ये जो हड्डी है इसका तो यूज़ नहीं रहता, वो हम निकाल कर फेंक देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम काट कर रख लेंगे। छोटे-छोटे टुकड़े या फिर बड़े साइज़ के पीसेस भी आप लोग कर ले सकते। तीन मीडियम साइज़ के लहसुन के डले लेंगे हम और इसको अच्छे से पहले छील लेंगे, यानी कि छीलना मतलब साफ़ कर लेंगे। साफ़ कर लेने के बाद में इसको छिलके के साथ में ही दरदरा कूट लेंगे, बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं करेंगे, दरदरा कूट लेना है। अब ये मोटा कूटा हुआ लहसुन हम Kairi के टुकड़ों में ऐड कर लेंगे। नींबू का निकाला हुआ रस ऐड करेंगे अब। तो नींबू का रस जो है अगर आप लोग क्वांटिटी बढ़ाना चाह रहे हैं, खटास जितनी चाह रहे हैं रख सकते, छः के बदले आठ भी नींबू ऐड कर सकते हैं आप लोग। अब हम इसमें मोटा नमक ऐड कर लेंगे, दो टेबलस्पून नमक लेंगे। तो नमक की क्वांटिटी जो है आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ऐड कीजिए, कम या ज़्यादा कर ले सकते टेस्ट के हिसाब से। तो पहले हम दो टेबलस्पून ही नमक ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, बाद में फिर से टेस्ट करके ऐड कर ले सकते। एक टीस्पून हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और ये लाल मिर्च पाउडर छः टेबलस्पून। तो मिर्ची की भी क्वांटिटी आप लोग बढ़ाना चाहे तो बढ़ा ले सकते, यानी कि अगर ज़्यादा तेज़ अचार खाना पसंद करते तो उसके हिसाब से हम लाल मिर्च की क्वांटिटी ज़्यादा कर लेंगे, यानी कि छः के बदले आठ टेबलस्पून भी ऐड कर सकते। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम ये सब चीज़ें ऐड कर लेने के बाद में तो ये देखिए अचार के अंदर के जो भी मसाले जाना था वो जाने के बाद में इसको अच्छे से मिला लेना है। मिला लेने के बाद में अब हम इसको बघारने के लिए तेल को गरम कर लेंगे। तेल लेंगे हम 500 एम एल, यानी कि आधा किलो तेल लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म कर लेने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून राई और एक टीस्पून ज़ीरा।
राई ज़ीरा ऐड करने के बाद में अब हम इसमें मोटा कूटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। तो एक मीडियम साइज़ का लहसुन की डली लेंगे, उसके बाद में इसको मोटा मोटा कूट कर तेल में ऐड करेंगे। ये है कलौंजी आधा टीस्पून आधा टीस्पून मेथी के दाने ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में अब हम फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। फ्लेम ऑफ़ कर लेने के बाद में अब हम इसमें लाल सूखी मिर्च ऐड करेंगे। पाँच से छः लाल सूखी मिर्च ऐड कर लेंगे। उसके बाद में अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे तेल को। जब तक कि ये तेल ठंडा होगा, अब हम अचार का मसाला बना लेंगे। अचार का मसाला बनाने के लिए लेंगे हम एक टीस्पून मेथी के दाने, एक टीस्पून कलौंजी और राई लेंगे तीन टेबलस्पून, ज़ीरा दो टेबलस्पून। तो ये सब चीज़ों को अब हम एक साथ में करके इसका पाउडर बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए अचार का पीसा हुआ मसाला अब बिल्कुल रेडी है। अब ये पीसे हुए पाउडर को हम तेल में ऐड कर लेंगे। तो ये जो तेल है अच्छा खासा अब ठंडा हो गया, बिल्कुल हल्का सा गर्म है। तो ये जो अचार का मसाला है, अगर हम ज़्यादा गर्म तेल में ऐड कर देंगे तो अचार कड़वा हो जाता है। इसी वजह से हम हल्के से गर्म तेल जब, यानी कि हल्का सा गर्म तेल जब हो जाएगा, जब ये अचार का मसाला ऐड कर देंगे तेल में और इसके बाद में हम अचार को बघार लेंगे। तो बघार के लिए हम तेल की क्वांटिटी ज़्यादा ही लेंगे क्योंकि अचार इसकी वजह से ज़्यादा दिन तक अच्छा रहता तो इसी वजह से हम तेल अचार में ज़्यादा ऐड करेंगे। तो आप लोग भी ज़रूर ज़्यादा तेल ऐड कीजिए। तो अचार को अगर ज़्यादा से ज़्यादा दिन के लिए अच्छे से रखना है तो तो बघार देने के बाद में अब हम ये रख देंगे तीन से चार दिन के लिए, क्योंकि ये जो कैरियाँ हैं वो अच्छे से नरम हो जाएँगी, यानी कि गल जाएँगी और इसमें अचार में जो है और भी ज़्यादा खट्टापन आ जाता। तो आप लोग इसको स्टोर करके रख सकते छः महीनों के लिए या फिर उससे ज़्यादा दिन तक भी। जल्दी ख़राब नहीं होता ये अचार। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए इस रेसिपी को। कोई भी एयर टाइट कंटेनर जार में इसको डाल के रख ले सकते। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए नींबू और Kairi के अचार की रेसिपी को। रेसिपी अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।